जय हिंद दोस्तों, देखिए टोटल आठ सरकारी Vacancy निकल के आ चुकी हैं, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई October 2022 में कर सकते हैं और सभी के सभी सरकारी Vacancy होने वाली है। इस video में आपको प्राइवेट जॉब के बारे में बिल्कुल भी नहीं बताएंगे, तो एक नंबर से लेकर के आठ नंबर तक आप जरूर देखिएगा। इस पे टेंथ लेवल वालों के लिए भी Vacancy है, ट्वेल्थ लेवल वालों के लिए भी है, ग्रेजुएशन यदि आपने किया है उसके लिए भी है, यदि आपने टेंथ के साथ आईटीआई किया है उनके लिए भी Vacancy होने वाला है। तो बहुत अच्छी अच्छी वैकेंसीज के बारे में जानकारी देंगे और एक video में आपको सारा चीज देखने को मिलेगा, तो video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा तभी आपको पूरा समझ में आएगा। और जो जो आपको क्वालिफिकेशन होगा, हो सकता है इसमें से आप दो Vacancy के लिए एलिजिबल होंगे, तीन के लिए एलिजिबल होंगे, या फिर यह भी हो सकता है कि आप पांच Vacancy के लिए योग्य हैं, आठों Vacancy आप भर सकते हैं। तो अपना अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अपना अपना एज लिमिट आप सभी मिलाइएगा और Vacancy को जरूर भरिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं, लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, पहला जो Vacancy निकाला गया है, ये Vacancy ऑल इंडिया के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये Vacancy जो है एक्चुअली निकला बिहार में, ठीक है। इस पे एग्जाम बिल्कुल भी नहीं होने वाला है और इस पे जो है फॉर्म भरने के एक भी पैसा आपको नहीं देना है, ठीक है। बिहार में कार्यालय परिचारी के लिए Vacancy निकला है दोस्तों, टोटल 238 पोस्ट है। टोटल पोस्ट कितना है? 238। ऑल इंडिया के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग में यह Vacancy निकाला गया है, समझ में आ गया। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो 23 नौ से इसका अप्लाई चालू हो चुका है और 31 October तक ऑनलाइन अप्लाई होगा। तो 31 October के पहले आप फॉर्म को भर दीजिएगा, बस फोन उठाइए और फॉर्म को भर दीजिए, कहीं जाने की भी जरूरत नहीं। मोबाइल से भी आप इसको आसानी से भर सकते हैं। अभी इसका वेबसाइट भी हम बताएंगे कि कैसे भर पाइएगा, ठीक है। फी का बात करें तो फी तो हम पहले ही बता दिए कि जीरो पैसा लगेगा, कुछ भी पेमेंट नहीं देना है। एज की बात करें तो 18 से 37 साल, 18 टू 37 इयर्स इस पे एज लिमिट होना चाहिए, ठीक है। और बाकी तीन साल और पांच साल जो है हर Vacancy की तरह ओबीसी वालों को तीन साल और एससी एसटी वालों को पांच साल का छूट मिलेगा, समझ में आ गया। चलिए योग्यता की बात करें तो केवल दसवीं पास, आपने किसी भी बोर्ड से पास किया है, दसवीं आपका होना चाहिए। आपका कितना भी परसेंटेज है, लेकिन आपको परसेंटेज शुरू में नहीं बोलेगा कितना परसेंट है तब भरने देंगे, लेकिन हाँ आपका सिलेक्शन जो होगा टेंथ के परसेंटेज के ही आधार पर होगा। तो इसको भरने का कोई भी भर सकता है, लेकिन सिलेक्शन जो होगा टेंथ में जिसका ज्यादा परसेंटेज होगा उसी का सिलेक्शन इस पे होगा। वेतन का बात करेंगे तो अठारह हजार इस पे आपका बेसिक पे है, तो सैलरी भी काफी अच्छा खासा होने वाला है। और यहाँ जो स्क्रीन में आपको वेबसाइट दिख रहा है, इस वेबसाइट से जाकर के आप ऑनलाइन फॉर्म इसका आसानी से भर सकते हैं। तो Vacancy नंबर वन समझ में आ गया, ठीक है। विभाग क्या हो गया, डीएसटी, ठीक है, बिहार कार्यालय परिचारी की तरफ से यह Vacancy निकाला गया है, समझ में आ गया। चलिए अब बात करेंगे Vacancy नंबर दो। देखिए Vacancy नंबर दो जो है ये निकाला जाएगा एसएससी की तरफ से। एसएससी आप सभी जानते हैं दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो कि केंद्रीय कर्मचारियों को नियुक्त करता है, ठीक है। इस पे Vacancy निकल रही है दिल्ली पुलिस में एमटीएस के लिए, दिल्ली पुलिस में एमटीएस के लिए। ऐसा मत समझना कि दिल्ली पुलिस है तो सिर्फ दिल्ली वाले अप्लाई करेंगे, ऑल इंडिया के स्टूडेंट मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस में एमटीएस के लिए Vacancy निकलने वाली है। टोटल पोस्ट अभी इस पे नहीं बताया गया है दोस्तों। एसएससी अभी जो भी Vacancy निकालेगी सब में दो गुना तीन गुना पहले से ज्यादा पोस्ट आ रहा है। जैसे कि अभी सीजीएल आ गया बीस पच्चीस हजार पोस्ट के लिए, जीडी भी दो गुना तीन गुना Vacancy निकलेगा। तो एसएससी का हर Vacancy अभी बहुत ज्यादा निकलने वाला है। तो पोस्ट जब ये Vacancy आएगा उस दिन हम आपको बताएंगे। अप्लाई कब से होगा तो सात October से इसका ऑनलाइन चालू होगा। सात October 2022 से फॉर्म भराएगा और 31 October 2022 तक इसका फॉर्म भराएगा, ठीक है। 31 October 2022 इसका अंतिम तिथि होगा, ठीक है। फी का बात करेंगे तो एसएससी का हर Vacancy में दोस्तों एक सौ रुपए लगता है, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को, और बाकी एससी, एसटी और महिलाओं को कुछ भी पेमेंट इसमें नहीं देना होता है, तो मात्र सौ रुपए पेमेंट आपको देना पड़ेगा। एज लिमिट का बात करेंगे, उम्र सीमा कितना से कितना होना चाहिए, तो 18 से लेकर के 27 साल जनरल वालों का, ठीक है। और बाकी यदि आप ओबीसी हैं तो तीन साल का छूट मिलेगा और एससी एसटी वालों को पांच साल का छूट मिलेगा। आर लिखें, आर लिखने का मतलब रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है। योग्यता की बात करें तो योग्यता इस पे भी टेंथ मांगेगा, सिंपल दसवीं पास मांगेगा आपसे, ठीक है। सात October को इसका Vacancy आ रहा है तो आप जरूर भरिएगा। केवल दसवीं पास, आपका कितना परसेंटेज है, किसी भी बोर्ड से आपने पास किया है, CBSE board, ICSE board, UP board, Bihar board, Jharkhand, Rajasthan, कहीं से भी आपने पास कर रखा है तो आप इसको आसानी से भर सकते हैं। आपका जॉब लोकेशन दिल्ली में होगा, ठीक है। वेतन, तो यदि वेतन यानी सैलरी की बात की जाए दोस्तों तो इस पे हर पोस्ट के लिए अलग-अलग वेतन रखा जाता है, हर पोस्ट का अलग-अलग ग्रेड पे होता है, तो उसका हम स्क्रीनशॉट यहां पर लगा देते हैं, आप इसको देख लीजिएगा वेतन, ठीक है। चलिए अब चलते हैं तीसरी Vacancy की तरफ। देखिए ये जो विभाग यहां पर लिखे हैं ये निकाला गया है सीआईएसएफ। सीआईएसएफ मतलब सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। अब बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो डिफेंस में जाना नहीं चाहते हैं, लेकिन ये दोस्तों डिफेंस में जा करके भी आप कंप्यूटर पे काम करोगे, आप क्या बनोगे, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई बनोगे इस पे जा करके, ठीक है। आपको ऑफिस में बैठ करके कंप्यूटर पे डेटा एंट्री वगैरह करना है, काम करना है, इस पे आउटडोर आपका ड्यूटी नहीं होगा, ठीक है। हो सकता है मुसीबत पड़ने पर कभी लगा दिया जाए, वो अलग बात है, लेकिन पोस्ट जो है हेड कांस्टेबल आपका कंप्यूटर में इस पे काम करवाएगा, ठीक है। टोटल पोस्ट का यदि बात करें तो 540 सीट के लिए Vacancy निकला है। इस पे दो तरह का पोस्ट है, एक है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल जिसके लिए 418 Vacancy है, और एक है एएसआई स्टेनोग्राफर, उस पे 122 सीट है। तो टोटल कितना हो गया, 540 पदों के लिए इस पे Vacancy निकला है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद अप्लाई डेट की बात करें कि एप्लीकेशन इसका कब से कब तक भराएगा, तो देखिए 26/9 से इसका ऑनलाइन फॉर्म भराना शुरू हो चुका है और 25 October 2022 तक इसका फॉर्म भराएगा, 26 नौ से 25 दस तक। तो आप लोग भर दीजिएगा, फॉर्म इसका भराना चालू हो चुका है, ठीक है। फी का बात करेंगे, कितना पैसा लगेगा भरने के लिए, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस इनको मात्र एक सौ रुपया लगेगा, बाकी किसी का पेमेंट आपका नहीं लगेगा। यदि आप एससी हैं, एसटी हैं, महिला हैं, तो आपसे इस पे कुछ भी पैसा नहीं मांगेगा, कुछ भी पेमेंट नहीं मांगेगा, ठीक है। एज लिमिट का बात करेंगे, उम्र कितना होना चाहिए, तो देखिए 18 से लेकर के 25 साल, बाकी ओबीसी को 3 साल का छूट मिलेगा, एससी एसटी को 5 साल का उम्र में छूट मिल जाएगा। जनरल वालों को 18 से 25 साल एज लिमिट इस पे होना चाहिए, ठीक है। योग्यता की बात करेंगे दोस्तों, इस पे क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, तो देखिए आपका आर्ट्स में, साइंस में या कॉमर्स में किसी भी स्ट्रीम में आपका ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, यानी आपका इंटरमीडिएट इस पे मांगा गया है। आर्ट्स चलेगा, साइंस चलेगा, कॉमर्स चलेगा, कितनों परसेंटेज है वो भी चलेगा, लेकिन प्लस में आपको टाइपिंग भी आना चाहिए, क्योंकि इस पे आपको कंप्यूटर पे काम करना होगा। आप हेड कांस्टेबल बनिएगा मिनिस्ट्रियल में और आपका स्टेनो का एएसआई का पोस्ट है उस पर, तो मतलब आपको कंप्यूटर में टाइपिंग करवाएगा। जैसे कि इंग्लिश यदि आप टाइपिंग कीजिएगा तो आपको 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइप करना होगा। यदि आप हिंदी टाइपिंग चुनते हो तो आपको 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइपिंग इस पे करवाएगा, ठीक है। तो योग्यता क्या हो गया, ट्वेल्थ प्लस टाइपिंग, समझ में आ गया। वेतन का बात करेंगे दोस्तों, इस पे कितना वेतन है, तो शुरू में ही आपको हम बताएं कि इस पे दो तरह का पोस्ट है, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई, तो दोनों के लिए अलग अलग वेतन है। तो कितना वेतन है यहां हम स्क्रीनशॉट में लगा देते हैं, आप इसको देख लीजिए कि इस पे इतना ही वेतन है, पोस्ट वाइज यहां पर सैलरी आपको हम दिखा रहे हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं वैकेंसी नंबर चौथा, ठीक है, वैकेंसी नंबर फोर। विभाग की बात करेंगे तो ये निकाला गया है एसबीआई में, एसबीआई पीओ की भर्ती आई है, probationer officer, State Bank of India में, यानी भारतीय स्टेट बैंक में बहुत अच्छी वैकेंसी निकली है। टोटल पोस्ट की यदि बात करेंगे दोस्तों तो टोटल पोस्ट 1673 है, अपने आप में सीट बहुत ज्यादा है, 1673 पदों के लिए इस पे वैकेंसी निकला है। अप्लाई डेट की यदि बात करेंगे दोस्तों तो 22 सितंबर से इसका ऑनलाइन चल रहा है, 12 October तक ऑनलाइन फॉर्म भराएगा। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इसको जरूर भर दीजिएगा, ठीक है। फी का बात करेंगे, पैसा कितना लगेगा, तो बैंकिंग सेक्टर में फॉर्म भरने के लिए थोड़ा बहुत पैसा जो है वो ज्यादा लग जाता है। तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को सात सौ पचास रुपए इस पे पेमेंट करना पड़ेगा, बाकी किसी का पेमेंट इस पे नहीं लगेगा। यदि आप एससी हैं, एसटी हैं, पीएच यानी फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, तो आपको इस पे कुछ भी पेमेंट नहीं देना होगा, ठीक है। एज लिमिट का बात करेंगे, उम्र कितना होना चाहिए, तो 21 से लेकर के 30 साल जनरल कैटेगरी का उम्र होना चाहिए। बाकी यदि आप ओबीसी हो तो 3 साल का छूट मिलेगा, एससी एसटी हो तो 5 साल का छूट मिल जाएगा, छूट मतलब रिलैक्सेशन आपको दे देगा, ठीक है। योग्यता की बात करें दोस्तों तो देखिए इस पे मांगा गया है ग्रेजुएशन, लेकिन जो विद्यार्थी अपीयरिंग है वो भी भर सकते हैं। यदि आप लास्ट ईयर में यानी थर्ड ईयर के विद्यार्थी हैं तब भी आप इसको भर सकते हैं। लेकिन आपको स्क्रीन में जो डेट हम दिखा रहे हैं, इस डेट तक आपका सर्टिफिकेट मिल जाना चाहिए, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाना चाहिए। समझ में आ गया? अपीयरिंग है फिर भी भर सकते हो, लेकिन इतना तारीख तक आपका सर्टिफिकेट हो जाना चाहिए रेडी, ठीक है। वेतन का बात करेंगे तो स्टार्टिंग वेतन आपका रहेगा इकतालीस हजार नौ सौ साठ रुपये आपका इनिशियल पेमेंट होगा। स्टेट बैंक में आप ऑफिसर बनिएगा तो अपने आप में काफी मस्त जॉब है। यदि आप ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में है तो आप इसको भर दीजिएगा, और यदि ग्रेजुएशन हो गया है तब तो भरिएगा ही भरिएगा। समझ में आ गया? चलिए दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में। देखिए ये जो विभाग यहां पर लिखे हैं हम, विभाग है यूपीपीसीएल। ये वैकेंसी निकाली गई है यूपीपीसीएल यानी उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसको कहते हैं उत्तर प्रदेश बिजली विभाग में यह वैकेंसी निकला है। टोटल पोस्ट की यदि बात करें तो आठ सौ इक्यानवे सीट है। कितना है? 891 टेक्नीशियन का वैकेंसी निकला है। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो 27 सितंबर से ऑनलाइन चल रहा है, 19/10 तक ऑनलाइन चलेगा, 19 October 2022 तक इसका फॉर्म भराएगा, ठीक है। फी का बात करेंगे तो ग्यारह सौ अस्सी रुपया लग रहा है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों को, और बाकी एससी एसटी को आठ सौ छब्बीस रुपया इस पे पेमेंट करना होगा, एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीज। समझ में आ गया? एज लिमिट का बात करेंगे तो 18 से 40 साल आपका इस पे उम्र होना चाहिए। बाकी हर वैकेंसी की तरह 3 साल और 5 साल ओबीसी और एससी एसटी को छूट मिलेगा, ठीक है। योग्यता की बात करें दोस्तों, इस पे क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, तो इस पे आपका मांगा गया है टेंथ प्लस आईटीआई। क्या मांगा है? टेंथ प्लस आईटीआई, उस पर ट्रेड आपका होना चाहिए। यहां हम स्क्रीन में क्वालिफिकेशन दिखा रहे हैं, यही क्वालिफिकेशन इस पे मांगा गया है, टेंथ प्लस आईटीआई, ठीक है। वेतन सत्ताईस हजार दो सौ आपका शुरुआती वेतन होगा, तो काफी अच्छा खासा वेतन है। ऑल इंडिया के स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल हैं, कहीं से भी आप इसको फॉर्म को भर पाइएगा, ठीक है। ये हो गया। चलिए अगली वैकेंसी की बात करेंगे दोस्तों, ये निकाला गया है एस एस सी सीजीएल, जो कि October महीने में भराने वाला सबसे बेस्ट वैकेंसी है, ठीक है। एसएससी सीजीएल, ठीक है, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, इस पे बीस हजार से ज्यादा सीट के लिए वैकेंसी निकाला गया है। हमारे देश के जितने भी मंत्रालय हैं या फिर जितने भी विभाग हैं, उनमें आप ऊंचे ऊंचे ओहदे पर, ऊंचे ऊंचे पदों पर जाकर के ऑफिसर बन सकते हो थ्रू एसएससी सीजीएल। स्टेट का भी अपना सीजीएल होता है और सेंट्रल का अपना सीजीएल होता है, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, ठीक है। तो बीस हजार से ज्यादा इस पे पोस्ट है। अप्लाई इसका होना चालू हो गया है, सत्रह नौ को इसका फॉर्म आया था, इसके लिए हम वीडियो भी बनाए थे आप लोगों के लिए। तो सत्रह नौ को फॉर्म आया था और आठ दस तक इसका फॉर्म चलेगा। आठ October 2022 इसका लास्ट डेट है, याद रखिएगा, ठीक है।
फी का बात करेंगे तो एसएससी का हर वैकेंसी पहले से ही आप लोग जानते हैं कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को एक सौ रुपये लेता है, बाकी एससी, एसटी और महिला से कुछ भी पेमेंट नहीं मांगा जाता है, तो सौ रुपये इस पे पेमेंट मांगा गया है। एज का बात करें, एज कितना होना चाहिए तो देखिए 18 से 27, 32 तरह तरह का पोस्ट है, हर पोस्ट में अलग अलग एज लिमिट मांगा गया है। कुछ कुछ ऐसे पोस्ट हैं जिसपे 20 साल से लेकर के 27 साल होना चाहिए, कुछ कुछ ऐसे पोस्ट हैं जिसपे 20 से 32 मांगा है, कुछ कुछ ऐसे पोस्ट हैं जिसपे 18 से 27 मांगा है। तो तरह तरह का पोस्ट है और तरह तरह का इस पे एज लिमिट मांगा गया है, लेकिन मिनिमम एज आपका 18 साल होना ही चाहिए। और बाकी एससी एसटी को पांच साल का छूट मिलेगा, ओबीसी वालों को तीन साल का उम्र में छूट मिल जाएगा। समझ में आ गया। चलिए योग्यता की बात करें, इस पे एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाएगा, तो इस पे किसी भी सब्जेक्ट में आपका ग्रेजुएशन होना जरूरी है, क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है सीजीएल, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, ठीक है। आप ऑफिसर बनिएगा, वेतन तो मत पूछिए, एकदम बहुत ही जबरदस्त आपको इस पे सैलरी मिलेगा और आपके नीचे बहुत सारे लोग काम करेंगे। इसके बाद बात करेंगे वेतन की, तो वेतन आपका 25,500 से लेकर के 81,100 तक का आपका इस पे इनिशियल पेमेंट रहने वाला है। तो वेतन अपने आप में काफी जबरदस्त होने वाला है और बहुत ही हाई सैलरी आपको दी जाएगी। इस पे रेपुटेड जॉब है, आप ऑफिसर बनोगे और जो भी मतलब एक ऑफिसर का आप देखे होंगे कैसा होता है जॉब प्रोफाइल, वैसा इस पे सेम रहने वाला है। और वेतन ये आपका फिक्स नहीं है, ये आगे बढ़ेगा, जैसे जैसे आप पुराना होते जाइएगा आपके सैलरी में अच्छा खासा चेंजेस देखने को मिलेगा। समझ में आ गया? तो इसको आप जरूर भरिएगा। चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ। ये जो वैकेंसी निकाला गया विभाग देखिए एच पी हाई कोर्ट, ठीक है, हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की तरफ से निकाली गई है और इस पे ऑल इंडिया के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। आप भारत के कहीं के भी रहने वाले हैं, आप इसको जरूर अप्लाई कीजिएगा। कहीं के विद्यार्थी इसको फॉर्म भर सकते हैं। इस पे टेंथ लेवल का भी पोस्ट है, ट्वेल्थ लेवल का भी पोस्ट है, ग्रेजुएशन वालों के लिए भी पोस्ट है। इस पे ड्राइवर का भी वैकेंसी है, प्यून का भी वैकेंसी है, क्लर्क का भी वैकेंसी है, माली का भी वैकेंसी है। तो तरह तरह का क्वालिफिकेशन इस पे मांगा है, तरह तरह का एज लिमिट मांगा है और तरह तरह का इस पे पोस्ट है, ठीक है। तो टोटल पोस्ट की बात करें तो 444 सीट है टोटल। टोटल कितना सीट है? 444। अप्लाई करने की बात करें तो 14 सितंबर से ऑनलाइन चल रहा है, 14 October इसका लास्ट डेट है। यदि आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो नीचे दिए गए वेबसाइट जो यहाँ स्क्रीन में दिखा रहा है, इससे जाकर के आप फॉर्म को भर दीजिएगा 14 October से पहले, ठीक है। फी का बात करेंगे दोस्तों तो जनरल वालों का तीन सौ चालीस रुपया पेमेंट लगेगा और जनरल छोड़ के यदि आप कुछ भी हैं तो आपको एक सौ नब्बे रुपया पेमेंट इस पे देना पड़ेगा। समझ में आ गया?
एज लिमिट का बात करेंगे तो 18 से लेकर के 45 साल इस पे एज लिमिट होना चाहिए, बाकी हर वैकेंसी की तरह आपको उम्र में छूट मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर योग्यता की बात करें तो योग्यता आपको हम बता दिया, इस पे टेंथ लेवल का भी पोस्ट है, ट्वेल्थ लेवल का भी पोस्ट है और ग्रेजुएशन वालों के लिए भी पोस्ट है। तो आप देख लीजिएगा विज्ञापन को, जिस भी वैकेंसी के लिए आप एलिजिबल होंगे अपने क्वालिफिकेशन के हिसाब से आप उसको चुन लीजिएगा और भर दीजिएगा, ठीक है। वेतन की बात करें, वेतन आपको इस पे कितना दिया जाएगा, तो हर पोस्ट के लिए अलग अलग इस पे ग्रेड पे है, हर पोस्ट के लिए अलग अलग इस पे सैलरी रखा गया है। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहो उसका आप वेतन देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में बात करें दोस्तों, जो कि सबसे बेस्ट वैकेंसी रहने वाला है। ये वैकेंसी एक्चुअली निकाला गया बिहार में, लेकिन ऑल इंडिया के विद्यार्थी इसको भर सकते हैं। पोस्ट की बात करें तो 1673 चपरासी का पद निकला है बिहार सिविल कोर्ट में। कहां पर निकला है? बिहार सिविल कोर्ट में 1673 चपरासी पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है, जिसपे सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास मांगा गया है। आप कहीं से भी इसको फॉर्म भर सकते हैं, महिलाएं भी फॉर्म भर सकती हैं, पुरुष भी फॉर्म भर सकते हैं। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो 20 सितंबर से ऑनलाइन चालू है, 20 October 2022 तक इसका फॉर्म आप आसानी से भर पाइएगा, ठीक है। फी का बात करेंगे, पैसा कितना लगेगा भरने के लिए, तो जनरल, ओबीसी, ईबीसी, बीसी और ईडब्ल्यूएस या फिर अदर राज्य के विद्यार्थी, उनको लगेगा छह सौ रुपया पेमेंट देना होगा। बाकी यदि आप बिहार के हैं एससी एसटी तो आपको तीन सौ रुपया इस पे पेमेंट देना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद एज लिमिट का बात करें, उम्र कितना होना चाहिए, तो 18 से 42 साल आपका इस पे एज लिमिट होना चाहिए। रिलैक्सेशन को भी मैंने इस पे ऐड कर दिया है, ठीक है। योग्यता यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस पे केवल और केवल दसवीं पास मांगा गया। आपने किसी भी बोर्ड से टेंथ पास कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल है, फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। वेतन की बात करें दोस्तों तो आपका शुरुआती वेतन अठारह हजार से लेकर के छप्पन हजार नौ सौ के बीच आपका इनिशियल पेमेंट इस पे होने वाली है, जो कि अपने आप में बेस्ट सैलरी रहने वाला है। तो इस पे मैंने आप लोगों को बताया कि टेंथ लेवल का भी वैकेंसी है, ट्वेल्थ वालों के लिए भी, ग्रेजुएशन वालों के लिए भी, और यदि आपका टेंथ के साथ आईटीआई है तब आप इसको भी भर सकते हो, ठीक है। और भी वैकेंसी October में बहुत सारा आने वाला है, जिसके लिए आप लोगों को वीडियो इस चैनल पर देखने को मिलेगा, तो आप लोग मिस मत करना। चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर दो और घंटी को दबा के रखना, ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करेंगे आप लोगों तक वीडियो पहुंच जाएगा।